नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC की लिखित परीक्षाओं में बड़ा बदलाव करने की तैयारी कर रहा है हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग और groupD waiting वालों के लिए और क्लर्क वेटिंग वालों के लिए भी बड़ी खबर है। इसके अलावा ग्राम सचिव, पटवारी और कैनल पटवारी तीनों प्रकार के पदों के लिए भी इस वीडियो में बड़ी खबर आपको दिखाई जाएगी। और ये सारी जो जवाब हैं ये चेयरमैन साहब ने दिए हैं दैनिक सवेरा के क्वेश्चनों के ऊपर। तो साथियों, बड़ी खबर आप देख लेते हैं। HSSC की लिखित परीक्षाओं में प्रश्न पत्र अब थ्री डी चश्मे से पढ़ा जाएगा। जी हाँ साथियों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो साथियों, नकल रोकने और पेपर लीक रोकने के लिए कर्मचारी चयन आयोग के पास कई विकल्प हैं। तो पहले हम जो प्रश्न पत्र वाला मैटर है साथियों, पूरी खबर देख लेते हैं। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग मेरिट पर चयन करने के अपने मिशन को आगे बढ़ाते हुए अब प्रश्न पत्र भी थ्री डी चश्मे के साथ पढ़ने के विकल्प पर सोच रहा है। पेपर लीक, पेपर लीकेज और नकल रोकने के लिए इस चश्मे के विकल्प के अलावा अन्य विकल्पों पर भी विचार कर रहा है। साथियों, ये फाइनल डिसीजन नहीं है, अभी विचार चल रहा है, अभी अंतिम फैसला होना है, मगर परीक्षा के अनुसार ये विकल्प अलग-अलग अपनाए जा सकते हैं। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह जी खदरी ने दैनिक सवेरा को बताया कि पेपर लीक माफियो, माफिया की कमर तोड़ने, पेपर लीक होने से रोकने, नकल रोकने के लिए आयोग विचार कर रहा है। प्रश्न पत्रों की प्रिंटिंग इस तरह से कराई जाए कि वह केवल थ्री डी चश्मे के साथ ही पढ़ाए, पढ़ा जा सके। उन्होंने बताया कि बिना थ्री डी चश्मे के प्रश्न पत्र नहीं पढ़ा जा सकेगा। यह चश्मा हर उम्मीदवार को परीक्षा केंद्र पर मुहैया कराया जाएगा। बताया कि म-, इसका मतलब है कि प्रश्न पत्र जिसके सामने होगा परीक्षार्थी उसे इस चश्मे से ही पढ़ पाएगा। तो साथियों, थ्री डी चश्मे का उपयोग भी कर सकती है HSSC. जी हाँ, हर कैंडिडेट को थ्री डी चश्मा प्रोवाइड करवाया जाएगा और उ-, उसी चश्मे से फिर कैंडिडेट प्रश्न पत्र पढ़ पाएगा। प्रश्न पत्र एक से चार प्रकार के छपवाए जा सकते हैं। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह जी खदरी ने बताया कि यह जरूरी नहीं है कि सभी लिखित परीक्षाओं के लिए तीन अलग-अलग पेपर छपवाए जाएं। यह हर परीक्षा के अनुरूप होगा, यानी किसी परीक्षा में एक ही पेपर छपवाया जा सकता है या किसी में दो या किसी में तीन या किसी में चार पेपर भी छपवाए जा सकते हैं। उन्होंने पुलिस सब इंस्पेक्टर परीक्षा के लिए तीन अलग-अलग पेपर छपवाए गए थे। ऐसा इसलिए किया जाता है कि अगर कोई पेपर लीक हो जाए तो बिना समय गवाए दूसरा पेपर बंटवा दिया जाए। तो साथियों, ये प्रोसेस हर भर्ती के हिसाब से अलग-अलग रहता है इनका।
25-25 प्रश्नों के अलग अलग सेट भी हो सकते हैं, ये भी विचार चल रहा है। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह जी खदरी ने बताया कि आयोग इस पर भी विचार कर रहा है कि 100 प्रश्नों को चार अलग अलग हिस्सों में बांट दिया जाए, यानी 25-25 सवालों का एक एक प्रश्न पत्र तैयार कर लिया जाए। परीक्षार्थी को पहले 25 प्रश्नों वाला प्रश्न पत्र दिया जाए, फिर दूसरा, फिर तीसरा और आखिर में चौथा। इस इन चारों प्रश्न पत्रों के लिए ओएमआर सीट एक ही होगी। तो साथियों अलग अलग सेटों में भी ये प्रश्न पत्र दिए जा सकते हैं, इसके ऊपर विचार किया जा रहा है, अभी फाइनल डिसीजन होना बाकी है। नहीं बदला जाएगा ऑप्शन। जी हाँ साथियों, जो ग्राम सचिव, पटवारी और कैनल पटवारी के लिए कुछ उम्मीदवारों ने दैनिक सवेरा से आग्रह किया था कि कुछ उम्मीदवारों ने फॉर्म भरते समय गलती से गलत कैटेगरी भर दी थी। उदाहरण देते हुए बताया कि उम्मीदवार जनरल में है मगर कैटेगरी जल्दबाजी में भर दी, यानी कि दूसरी कैटेगरी का उम्मीदवार है और उसने जनरल या और कोई कैटेगरी भर दी, तो उन्होंने आग्रह किया कि उन्हें गलती सुधारने के लिए आयोग से दो घंटे विंडो खोलने का समय दिया जाना चाहिए। इसी सवाल पर अध्यक्ष भोपाल सिंह जी खदरी ने बताया कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश हैं कि एक बार जो कैटेगरी भर दी जाती है उसे बदला नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि ऐसा कर भर्ती एजेंसियां कुछ उम्मीदवारों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए करती हैं, इसलिए फॉर्म ध्यानपूर्वक भरा जाना चाहिए। उन्होंने साफ साफ कहा कि पटवारी, कर्नल पटवारी, ग्राम सचिव पदों के लिए आवेदन में किसी भी प्रकार की त्रुटि ठीक करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। ये स्पष्ट कर दिया साथियों कि सुप्रीम कोर्ट ने ये मना कर रखा है कि भर्ती एजेंसियां इसका फ़ायदा न उठा पाएँ, इसलिए कैटेगरी जो भी एक बार भरी जाती है उसके बाद ऑप्शन नहीं दिया जाता। अब बात करते हैं groupD waiting वालों का भी कई बार मैसेज आता है। ग्रुप डी की मेन वेटिंग लिस्ट के कुछ उम्मीदवारों ने दैनिक सवेरा से आयोग से पता लगाने का आग्रह किया था कि दैनिक सवेरा को आयोग के अध्यक्ष ने बताया कि group D main waiting list से संबंधित सरकार से कोई पत्र या डाटा नहीं पहुंचा है, कोई डिमांड नहीं आई है। जब तक कोई पत्र नहीं आ जाए, रिक्त पदों की संख्या भेजकर वेटिंग सूची से सिफारिश नहीं मांगी जाए, तब तक आयोग कुछ नहीं कर सकेगा। उन्होंने बताया कि ग्रुप डी स्पोर्ट्स वेटिंग सूची के लिए अभी ग्रेडेशन सर्टिफिकेट बनाने बनवाने का काम विभाग कर रहा है। आयोग उसी पर अभी उस पर कुछ नहीं कह रहा। यानी कि साथियों ग्रुप डी स्पोर्ट्स वेटिंग के लिए तो कुछ नहीं कह रहा, और जो मेन वेटिंग है उसकी तरफ से अगर हरियाणा सरकार या सीएस ऑफिस की तरफ से कोई आग्रह आता है तो HSSC उसके ऊपर जल्द ही निर्णय लेगी। अब क्लर्क वेटिंग के लिए उन्होंने ज़रूर बताया है। दैनिक सवेरा से क्लर्क पदों के लिए उम्मीदवार लगातार संपर्क कर रहे हैं। उन्होंने आग्रह किया था कि वेटिंग अभी तक क्लियर नहीं हुई है, उसके बारे में जानकारी मुहैया कराई जाए। दैनिक सवेरा ने शनिवार को आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी से पूछा कि क्लर्क वेटिंग क्यों क्लियर नहीं हो रही। उन्होंने बताया कि मुख्य सचिव ने सभी प्रशासनिक सचिवों समेत अन्य अफसरों को निर्देश दिए थे कि 19 अक्टूबर 2021 तक क्लर्क के रिक्त पदों की जानकारी आयोग के पास भेज दी जाए। लेकिन साथियों, मगर 14 विभागों ने यह जानकारी भेजी है और 16 विभागों ने यह जानकारी अभी भी नहीं भेजी है। जो अभी वो लेटर आया था सीएस ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर, हमने वीडियो बनाकर भी बताया था, तो उस लेटर के बाद भी अभी तक 16 विभागों ने ये जानकारी नहीं भेजी है। जब तक सभी विभाग रिक्त पदों की जानकारी नहीं भेज देते, तब तक आयोग वेटिंग लिस्ट से रिक्त पदों की संख्या के अनुसार सूची नहीं भेज सकता। पूछने पर उन्होंने बताया कि 14 विभागों में से लगभग 250 रिक्त पदों की सूचना मिली है। दैनिक सवेरा ने पूछा कि फिर वेटिंग सूची में 1432 उम्मीदवारों की क्यों जारी की गई थी। अध्यक्ष भोपाल सिंह जी खदरी ने बताया कि आयोग के पास अलग अलग विभागों से रिक्त पदों की संख्या आई थी। वेटिंग सूची तैयार करने के लिए जो नियम है उसके अनुसार 1432 की सूची तैयार की गई। क्लर्क के लगभग 5000 पद थे, जो सरकार का मानना है कि 10 फीसदी वेटिंग सूची यानी 500 उम्मीदवारों की सूची तैयार होनी थी, होनी चाहिए थी। अब जितने पद रिक्त रिक्त पदों की जानकारी आयोग के पास आएगी, उतने ही पदों पर 1432 उम्मीदवारों में से मेरिट अनुसार सिफारिश की जाएगी, शेष उम्मीदवार बच जाएंगे। ये प्रोसेस रहने वाला है साथियों। यानी कि ये जो बड़ा इसमें वीडियो में या इस न्यूज़ में है वो है थ्री डी चश्मे वाला। अब लिखित परीक्षाओं में थ्री डी चश्मे का प्रयोग हो सकता है, ये बात HSSC चेयरमैन साहब ने कही है। इसके ऊपर विचार चल रहा है, अभी तक फाइनल नहीं हुई है। आपको हमारा ये अपडेट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।